The Ranveer show clips में आपका स्वागत है। यूट्यूब का एक इकलौता चैनल जहां आपको हर चीज के बारे में नॉलेज मिलेगी।
हर राय का। गुरु हर राय बहुत शांत स्वभाव थे, लेकिन उनको भी गुरु साहब ने ये हुक्म दिया था कि आपने भी फ़ौज अपने पास हमेशा रखनी है। गुरु साहब शिकार पे भी जाते थे, लेकिन गुरु साहब को जानवरों से, नेचर से बहुत प्यार था। उन्होंने बहुत सुंदर एक चिड़ियाघर बनाया था वहाँ पे, जहाँ पे वो रहते थे। और उनका जो टाइम था वो तकरीबन बहुत शांति का टाइम था। वो जगह जगह जाते थे, अपनी सिख संगतों को मिलते थे। अब आपको ध्यान है कि अब तक मुग़ल हुकूमत के साथ रिलेशनशिप बहुत ख़राब हो चुका था। जहांगीर ने गुरु साहब को मरवाया, शाहजहां के साथ लड़ाइयाँ लड़ी गईं। शाहजहां के चार बेटे थे। सबसे बड़ा बेटा था दारा शिकोह।
हम्म।
दारा शिकोह की शख्सियत अकबर बादशाह जैसी थी। सब मज़हबों का वो बहुत रिस्पेक्ट करता था, सूफ़ी अंदाज़ था उसका। मियाँ मीर और और सूफियों से वो तालीम लेता था। इनलाइटन सोल था दारा शिकोह। दारा शिकोह बीमार हो गया और कोई भी हकीम इलाज ना कर पाया। तो शाहजहां को किसी ने बताया कि कीरतपुर जहाँ पे गुरु हर जहाँ पे गुरु हर राय हैं अभी, वहाँ से दवा मिल सकती है। तो उन्होंने फिर अपना नुमाइंदा भेजा और गुरु साहब ने, हालांकि हालात इतने ख़राब हो गए थे, बिना किसी हेजिटेशन के दवा भेज दी और दारा शिकोह ठीक हो गया। गुरु साहब का टाइम चलता रहा। औरंगज़ेब के पास अक्सर खबर जाती थी कि सिख पंथ बढ़ रहा है।
औरंगज़ेब को किस नज़रिए से देखा जाता था तब पंजाब में स्पेशली?
सिख पर्सपेक्टिव है उसमें तो हमेशा औरंगज़ेब को बहुत अत्याचारी दिखाया जाता है। और देखिए, अपने पिता को जेल में डाल देना, अपने भाइयों को मार देना, आप उसको आप ऐसे भी जस्टिफाई कर सकते हो कि टर्की की सल्तनत से ये बात चली आ रही है कि जो बेटों में से जब से ताकतवर होगा अपने भाइयों को मार के वो राजा बनेगा, लेकिन उससे ये बात एक्सक्यूज़ नहीं होती है। सो औरंगज़ेब के जो एक्शंस हैं वो साफ हैं और इसकी वजह से सिख धर्म में और सिख हिस्ट्री के कॉन्टेक्स्ट में उसको एक बहुत बड़ा टायरेंट, you know, जाबर हुक्म हाकम माना जाता है। सो अभी चार बेटे थे शाहजहां के, तो जो शाहजहां का सबसे फेवरेट बेटा था वो था दारा शिकोह।
और वो ही इस लायक का था कि वो बादशाह बने, इस लायक था कि बादशाह बने। और शायद दारा शिकोह बादशाह बन जाता तो मुग़ल डायनेस्टी का जो भविष्य था वो बहुत अलग होता। लेकिन इनमें से सबसे अग्रेसिव औरंगज़ेब था। चार भाई थे। एक तो मुराद बख्श था जो गुजरात साइड का एडमिनिस्ट्रेटर था, औरंगज़ेब डेक्कन का एडमिनिस्ट्रेटर था, दारा शिकोह अपने पिता के पास रहता था। तो तीनों भाइयों ने दारा शिकोह को छोड़ के बगावत कर दी अपने पिता के खिलाफ और ऐलान कर दिया कि हम अपने अपने जो हमारे सूबे हैं उनके हम राजा बन गए हैं। तो फ़ौज भेजी गई, जो बंगाल का सूबेदार था भाई उसको फ़ौज ने फ़तेह कर दिया। लेकिन औरंगज़ेब ने क्या किया कि मुराद बेग के साथ उसने समझौता कर लिया कि हम मिल के राज करेंगे और हम दारा शिकोह को एलिमिनेट करते हैं। तो दोनों ने फिर दारा शिकोह के ऊपर अटैक कर दिया, शाहजहां को इम्प्रिजन कर दिया। दारा शिकोह को जब पता लगा तो दारा शिकोह वहाँ से भाग निकले और वो चले गए पंजाब की तरफ, क्योंकि उनको उम्मीद थी कि वहाँ पे मुझे कुछ सपोर्ट मिल सकती है। और वो जाके गुरु हर राय को मिले। तो गुरु हर राय ने उनको समझाया। दारा शिकोह ने बहुत निराशा उनके साथ प्रकट की कि देखो मेरा भाई ये सब कुछ कर रहा है। तो गुरु साहब ने उसको समझाया कि जब ऐसा वक्त आता है तो तब मुकाबला करना भी ज़रूरी होता है। तो दारा शिकोह ने फ़ैसला किया कि मुकाबला करेगा, लेकिन नाकामयाब रहा। औरंगज़ेब ने दारा शिकोह को, को अरेस्ट कर लिया और फिर फतवा कई क्लरिक से पास करवा के दारा शिकोह को मरवा दिया, अपने दूसरे भाई मुराद को भी मार दिया और वो अगला मुग़ल बादशाह बन गया। गुरगद्दी पे गुरु हर राय थे। औरंगज़ेब के दिमाग में था कि इन्होंने दारा शिकोह का इलाज भी करवाया था, इन्होंने दारा शिकोह को पनाह भी दी थी जब भाग रहा था, बात भी कर रहा था। तो उसने कहा कि गुरु हर राय को मेरे दरबार में पेश किया जाए। तो जब ये पैगाम पहुंचा तो बातचीत शुरू हो गई। अब इतिहास तो सबको पता ही था कि गुरु अर्जुन साहब से क्या के साथ क्या किया गया था। गुरु हरगोबिंद साहब को भी इतने साल जहांगीर ने ग्वालियर किले में बंद किया। तो उन्होंने अपने सारे जो उनके एडवाइज़र्स थे उनसे सलाह करके फ़ैसला किया कि नहीं, मैं नहीं जाऊंगा मुग़ल दरबार में, लेकिन मुग़ल बादशाह ने बुलाया है तो मैं अपने बेटे राम राय को भेजता हूँ, जो बहुत इंटेलेक्चुअली एडवांस था, बहुत आज्ञाकारी भी था। तो राम राय को मुग़ल दरबार में भेजा गया।
सॉरी यार, आपका पॉडकास्ट का फ्लो तोड़ दिया, पर मैं बस ये कहना चाहता हूँ, firstly thank you for supporting us throughout the years. Secondly, हमने एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है जिसका नाम है बियर बाइसेप्स स्किल हाउस। इसकी इंटेंशन ये है कि भारत की अपस्किलिंग जर्नी में हम अपना थोड़ा सा योगदान दे दें। हम लेकर आए आपके लिए कमर्शियल एडिटिंग का कोर्स, क्योंकि ये है बियर बाइसेप्स टीम का कोर स्किल सेट। बहुत सारे अपस्किलिंग कोर्सेज आ रहे हैं, तो at least check out BeerBiceps Skill House, follow our YouTube channel, follow our Instagram page. But for now enjoy this episode of TRS.
Ram Rai की पर्सनैलिटी बहुत इम्प्रेसिव थी, बातचीत हुई, औरंगज़ेब भी बहुत इम्प्रेस हुआ। और फिर एक ऐसी बात हुई जो मैं आपके यू नो दर्शकों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। अब मैं याद दिलाता हूँ कि गुरु अर्जन साहब के टाइम पे भी अकबर बादशाह को शिकायतें भेजी गई थी कि इन्होंने एक नया ग्रंथ तैयार किया है, उसमें मुसलमानों के हिंदुओं के ख़िलाफ़ लिखा है। तो अकबर ने उस टाइम पे अपने आप इन्वेस्टिगेशन की और उसने फैसला किया कि नहीं, इस ग्रंथ में ऐसा कुछ नहीं है, और उसने बहुत सारी अशरफियाँ भी दी सत्कार के लिए, रिस्पेक्ट के लिए। जहांगीर के टाइम पे गुरु हरगोबिंद के ऊपर प्रेशर था, या शायद गुरु अर्जन साहब पे प्रेशर था कि जो गुरु ग्रंथ साहब है उसमें कुछ तब्दीलियाँ की जाएं, लेकिन गुरु साहब ने बिल्कुल मना कर दिया। जब राम राय को भेजा गया तो गुरु हर राय ने एक बात कही कि बेटा और कुछ भी हो जाए, तुमने जाके वहाँ पे गुरबानी में कोई तब्दीली नहीं करनी है, क्योंकि ये गुरु नानक का ग्रंथ है, इसमें किसी दुनिया का जितना भी बड़ा बादशाह हो उसके कहने पे हमने कुछ चेंज नहीं करना है।
सर, आपने कहा कि धीरमल के पास गुरु ग्रंथ साहिब थी।
हाँ, जो ओरिजिनल थी, बहुत कुछ कॉपीज बन गई थी। सो और वैसे भी बानी बहुत लोगों को कंठ याद थी, क्योंकि जैसे आसा दीवार एक हमारी एक बानी है जो हर रोज़ सुबह गाई जाती है, सो सबको कंठ थी उस टाइम पे। तो राम राय ने अपने पिताजी को कहा जी आप जैसा कहते हैं वैसा ही होगा। चला गया दरबार में, बहुत डिस्कशन हुई, फिर बात आनी शुरू हुई गुरबानी की। तो औरंगज़ेब ने एक ऑब्जेक्शन पेश की। उसने कहा कि आपके ग्रंथ में ना कुछ मुसलमानों के बारे में गलत लिखा है। तो ये क्या गलत लिखा है? मिट्टी मुसलमान की पेड़े पई कुमियार, घड़ भांडे इट्टां किया जल्दी करे पुकार, जल जल रोवे बपड़ी चढ़ चढ़ पवे अंगियार, नानक जिन करता कारण किया सो जाने करतार। अच्छा, इस तुक का मतलब डीप है। वो ये कहता है कि हिंदुओं और मुसलमानों में कोई फ़र्क नहीं है। वो कहते हैं कि भाई हिंदू जब किसी की मौत हो जाती है तो जलाते हैं, मुसलमान दफनाते हैं, लेकिन शरीर की मिट्टी बन जाती है। क्या पता किसी टाइम कोई कहार घड़ा बना रहा हो तो बनाने के टाइम उसी मिट्टी को आग में डालता है, तो फिर बात तो वही हो गई ना, दफनाया या जलाया। इसका जो एब्स्ट्रैक्ट पॉइंट ये है कि हिंदू मुसलमान में कोई फ़र्क नहीं है, सब इंसान है।
तो औरंगज़ेब कहता मिट्टी मुसलमान की का जिक्र हो रहा है, ये तो तौहीन हो गई हमारी। तो राम राय डर गया। राम राय डर के बोलता, जनाब ये आपको किसी ने गलत बताया है, मिट्टी मुसलमान की नहीं है गुरु ग्रंथ साहिब में, मिट्टी बेईमान की है। औरंगज़ेब खुश हो गया। लेकिन जब गुरु साहब को पता लगा कि राम राय ने ये काम किया जाके, उन्होंने उसको बेदखल कर दिया और उसको बोला कि मेरी तुम शक्ल कभी मत दिखाना मेरे को। सो राम राय को उम्मीद थी कि गुरगद्दी मुझे मिलेगी। राम राय ने फिर धीरमल के पास गया राम राय, उसने कहा कि आप मेरी कुछ सिफारिश करो, और वो कोशिश करता रहा कि गुरगद्दी उसको किसी तरीके से मिल जाए। लेकिन जब गुरु साहब का जाने का, जब उनके जाने का टाइम आया तो उन्होंने गुरगद्दी दी अपने छोटे बेटे को, हरकिशन को, जिनकी उम्र उस टाइम सिर्फ पाँच साल थी। और भी गुरगद्दी के हकदार हो सकते थे, लेकिन उन्होंने इसका इसकी वजह क्या थी हम नहीं जानते हैं, लेकिन उन्होंने गुरगद्दी हरकिशन को बख्शी। गुरु हरकिशन की बहुत छोटी उम्र थी। वहाँ पे राम राय अपनी शरारतें कर रहे थे दरबार में, औरंगज़ेब को बोल रहे थे कि देखो ये तो you know ये गुरगद्दी मेरी है, मुझे मिलनी चाहिए। औरंगज़ेब ने सोचा क्यों ना मैं गुरु हरकिशन को भी दिल्ली में बुला लूँ और दोनों भाइयों के आपस में रिलेशनशिप ख़राब होगा, जो भी होगा फ़ायदा इसमें ही है, क्योंकि you know सिख धर्म ऑलरेडी उसके रेडार पे आ चुका था। तो औरंगज़ेब ने फिर पैगाम भेजा कि गुरु हरकिशन को दिल्ली बुलाया जाए। राजा जय सिंह आए, जो कि एक हिंदू थे और सिख गुरुओं को मानते थे। राजा जय सिंह जब पैगाम लेके आए तो गुरु हरकिशन, जिनकी बहुत छोटी उम्र थी, उन्होंने फैसला किया कि मैं दिल्ली जाऊंगा, लेकिन मैं मुग़ल बादशाह के कहने पे नहीं जाऊंगा। वहाँ पे जो गुरु के सिख हैं, जो गुरु नानक के पंथ को मानते हैं, मैं उनकी खातिर जाऊंगा। तो वो दिल्ली आ गए और वहाँ पे उनको ठहरा ठहराया गया जय सिंह के बंगले में। दिल्ली का सबसे बड़ा गुरुद्वारा बंगला साहब है, वो उसी जगह पे बना है जहाँ पे जय सिंह का बंगला था, इसके लिए उसका नाम बंगला साहब पड़ा है। दिल्ली में चेचक फैला हुआ था। सो वहाँ पे गुरु साहब को, क्योंकि उम्र छोटी थी, उनके एडवाइज़र्स ने कहा आपको यहाँ से ले जाते हैं कि यहाँ पे ख़तरा है, पर उन्होंने कहा कि नहीं, अब मैं आया हूँ, मैं अपने जो जो गुरु नानक के पंथ के जो फॉलोअर्स हैं मैं उनके लिए आया हूँ, मैं उनको मिलूँगा। वो दर्द में है, वो तकलीफ़ में है, वो सबको मिले, बीमारों को भी मिले, और उनको भी बीमारी लग गई और वो उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई और क्लियर हो गया कि बस इनके जाने का टाइम आ गया है।
बड़ी परेशानी में थे सिख, क्योंकि अब तक ऐसा ही हुआ था हमेशा कि जब भी कोई गुरु के जाने का टाइम आया है, अपने जाने से पहले वो स्पष्ट करके जाते थे कि गुरगद्दी पे कौन बैठेगा। तो वो पूछने लगे गुरु हरकिशन से। गुरु हरकिशन बहुत कमज़ोर हो गए थे। गुरु हरकिशन ने सिर्फ इतनी बात कही, मैंने शायद नोटेट की, सात साल, सात साल उनकी उम्र थी।
उनकी उम्र क्या थी इस वक्त?
और मैंने उनका व्याख्यान आपके दर्शकों के लिए मैं पढ़ता हूँ। गुरु साहब कहते, बाबा बसे जे ग्राम बकाले, बन गुर संगत सकल समाले। कहते कि जो बाबा अगला गुरु है वो बकाले शहर में बसता है। बस इतना उन्होंने बताया और चल बसे। अच्छा, बहुत दिक्कत होगी कि गुरु साहब तो अब रहे नहीं, तो अब क्या करें। तो सबने सोचा कि भाई बकाले उन्होंने इशारा किया है तो बकाले ही जाना चाहिए, पंजाब में।
कहाँ है? ओके।
तो बकाले में जब गुरु साहब के अंतिम इस व्याख्यान के बारे में बात फैली तो बकाले में बाईस गुरु आ गए। सबसे सबसे आगे धीरमल, उसका एक सबसे बड़ा असिस्टेंट था जो, जो मसंद कहते थे, जो गुरु के रिप्रेजेंटेटिव्स होते थे, अपने आप को गुरु ही कहता था धीरमल, और मसंद उसका था शीहन, जो उससे भी ज़्यादा बदमाश था। सबसे बड़ा डेरा उन्होंने जाके बकाले में लगा लिया। इक्कीस गुरु और आ गए कंटेंडर्स। सबका कोई ना कोई संबंध था गुरु अर्जन, गुरु रामदास के परिवार के साथ। कोई अपने जन्म पत्र या सर्टिफिकेट्स ले आया प्रूव करने के लिए कि भाई मेरा ये है, और लोग आते तो कंफ्यूज होते कि भाई गुरु कौन है, किसी को पता ही नहीं था गुरु कौन है। फिर ऐसा हुआ कि एक व्यापारी था जिसका नाम था मक्खन शाह लुभाना। वो मुगल मुगलिया फौज को प्रोविजंस वो सप्लाई करता था, बहुत बड़ा सप्लायर था उनका। तो मक्खन शाह लुभाना सिख गुरुओं को मानता था, तो उसका ना बड़े तूफान में उसका जहाज़ डूबने वाला था। तो मक्खन शाह ने ना गुरु को अरदास की कि आप ना मुझे बचा दो और मैं फिर आपके सामने आके सौ अशरफियाँ रखूँगा शुक्राने के तौर पे। तूफान हट गया, मक्खन शाह बच गया, ईमानदार आदमी था। तो ज़मीन पे आते ही उसने सोचा कि अब मैं गुरु के पास जाके जो मैंने जो प्लेज किया था उसको मैंने पूरा करना है। तो उसको पता लगा कि गुरु साहब बकाले में है। पहुंच गया बकाले, वहाँ देखा बाईस गुरु, किसके सामने मैं जाऊं। तो मक्खन शाह बहुत यू नो बिजनेसमैन था, होशियार आदमी था। तो उसको एक बड़ा अच्छा आइडिया आया। उसने क्या किया कि एक एक करके ना सबके पास उसने जाना शुरू किया और जाके किसी को एक मोहर दी, किसी को दो मोहरें दी। वो मोहर लेके बहुत खुश कि भाई बहुत अच्छे बहुत अच्छे। तो उसको उस मक्खन शाह को लगा कि जो मेरा सच्चा गुरु है उसको तो पता होना चाहिए कि मैंने किस चीज़ का वायदा किया था। शीहन उसको धीरमल के पास भी ले गया। धीरमल ने बहुत अपना कनेक्शन गुरु साहब के साथ बताया और उसको ब्लेस किया, और जब उसने पांच मोहरें दी, बहुत खुशी खुशी धीरमल ने ले ली। तो मक्खन शाह को पता लग गया कि ये भी नहीं है, निराश हो गया। बाईस के बाईस तो परख लिए सारे, अब क्या करूं। तो दुखी होके एक टाइम पे वो इन पब्लिक बोल रहा था कि क्या पता गुरु साहब ने ठीक भी कहा कि नहीं, मैंने तो सभी कंटेंडर्स के साथ बात कर ली है। तो एक बच्चा बोला, कहते एक और है, एक ना बाबा है जिसको बाबा तेगा कहते हैं, आप उनसे मिले, उनसे मिलिए जाके। वो शीहन साथ में खड़ा था, वो हंसने लग पड़ा, कहते उसका तो दिमाग खराब है, आप बिल्कुल उसके पास मत जाओ। पर मक्खन शाह कहता नहीं मैं जाऊंगा। अच्छा, जिक्र हो रहा था तेग बहादुर का, जो कि गुरु हरगोबिंद के सबसे छोटे बेटे थे। सो जस्ट क्योंकि हिस्ट्री कंफ्यूजिंग है, मैं रीइटरेट करता हूँ। गुरु हरगोबिंद के सबसे बड़े बेटे थे गुरदित्ता जी, जो छोटी एज में चले गए थे। उनका बड़ा बेटा था धीरमल, छोटे बेटे थे उनके हर राय और उनके बाद हरकिशन। अब हम वापस जाते हैं गुरु हरगोबिंद के परिवार में। सबसे छोटे बेटे थे उनके तेग बहादुर। उनका पहला नाम था त्यागमल, और उनका जो उनकी पर्सनैलिटी थी वो त्याग वाली थी। वो सब टाइम मेडिटेशन करते रहते, भजन बंदगी में लगे रहते, दुनिया के साथ ज़्यादा उनका ताल्लुक नहीं था। लड़ाई में उन्होंने लड़ाई में वो योद्धा के रूप में भी नज़र आते थे, और उन्होंने इतनी बहादुरी दिखाई लड़ाई में कि उनका नाम त्यागमल से तेग बहादुर रख दिया गया। तेग होती है तलवार, सो बहादुर जो तेग चलाता है। सो गुरु तेग बहादुर बकाले में समाधि ला के मेडिटेशन कर रहे थे। वहाँ पे मक्खन शाह लुभाना गया और वहीं जाके उसने पांच मोहरें सामने रखी और गुरु साहब बोले, ये तो वादा नहीं था तेरा। जोर जोर से चिल्लाता मक्खन शाह निकला वहां से बाहर, गुरु लाधे रे गुरु, मैं ढूंढ लिया मैंने गुरु को। और फिर उसने ऐलान किया, और सिखों को एहसास था कि गुरु साहब तेग बहादुर ही हैं, पर मक्खन शाह लुभाने के ऐसे डिक्लेरेशन के बाद किसी के भी दिमाग में शक नहीं रहा और गुरु साहब फिर नौवें गुरु उस टाइम पे करार हुए।
दोस्तों ऐसे ही बहुत सारे क्लिप्स अपलोड किए हैं इस चैनल पर। चैनल को एक्सप्लोर करो, देखते जाओ और सीखते जाओ।